Hey guys, welcome back to Rocketry Dreamers YouTube channel. दोस्तों, आज हम एक आर्टिकल के बारे में बात करने वाले हैं जो कि द हिंदू ने पब्लिश किया था उनके चैनल पर, उनके वेबसाइट पर। वेल, ये जो आर्टिकल है ये आर्टिकल चंद्रयान फोर, फाइव और कुछ सैटेलाइट्स के बारे में है। आइए उसके बारे में आज हम बात करते हैं। उसकी लिंक जो है ऑलरेडी बता रहा हूँ, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात तो हम बात करेंगे डिज़ाइन कंप्लीशन के बारे में। आ, मैंने कुछ यहाँ चार पॉइंट्स बना के रखे हैं। पहला आता है डिज़ाइन कंप्लीशन, उसके बाद आता है फ्यूचर सैटेलाइट लॉन्चेस, उसके बाद आता है इसरो के गोल्स, उसके बाद आता है इसरो के जो चीफ है चेयरमैन एस सोमनाथ, उनके कुछ रिमार्क्स। सो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले डिज़ाइन कंप्लीशन की बात करें तो इसरो ने चंद्रयान फोर और चंद्रयान फाइव का आ, मतलब चंद्रयान फाइव और चंद्रयान फोर का जो डिज़ाइन फेज़ है वो लगभग कंप्लीट कर लिया है। आ, ऐसे द हिंदू का कहना है, उनकी तरफ से ऐसा उनका कहना है। वेल, चंद्रयान तीन के एक सबसे बड़े सक्सेस के बाद अभी हम रेडी है चंद्रयान फोर और चंद्रयान फाइव को आगे बढ़ाने के लिए। वेल, अभी हम चंद्रयान फोर में क्या करने वाले, चंद्रयान फाइव में क्या करने वाले हैं, ये आप लोगों को वैसे पता होगा। जिनको नहीं पता है आप मेरी पुरानी वीडियोस जाकर देख सकते हो, आपको आई बटन पे भी मिल जाएगा। वेल, इसमें हम काइंड ऑफ काफ़ी बड़े मिशंस भी होने वाले हैं ये चंद्रयान फोर एंड फाइव। लेकिन क्या है ना, ये डेमोन्स्ट्रेशन अभी हमने हमें करना है और अगर हम इस हम इसमें फेल होते हैं तो भी, अगर हमें हम इसमें विफल होते हैं तो बैक टू बैक हमें दूसरा मिशन भी रेडी रखना होगा। लाइक चंद्रयान दो के वक्त हुआ, चंद्रयान दो फेल हुआ तो चार साल के बाद हमने चंद्रयान तीन, चार पाँच साल के बाद हमने चंद्रयान तीन का प्रक्षेपण किया। तो अगर चंद्रयान फोर फेल होता है तो चार पाँच साल या दो तीन साल के बाद हमें चंद्रयान फाइव का लॉन्च करना होगा। सो इसीलिए हमारे पास अभी दो डिज़ाइन फेज़ करंटली कंप्लीट हो चुके हैं चंद्रयान फोर और फाइव के। उसके सिवाय हमारे पास और भी कुछ मिशंस है, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि उनके उसका भी डिज़ाइन फेज़ वगैरह कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम उसके बारे में भी मतलब काइंड ऑफ कुछ न्यूज़ वगैरह निकलने वाली है आज ही, मतलब तेईस अगस्त 2024 को। वेल, जो हमारा शुक्रयान जो वीनस मिशन था उसको फ़िलहाल के लिए तो वो लोग री री इवेल्युएट कर रहे हैं। री इवेल्युएट मतलब पहले उनका काइंड ऑफ सब फिक्स हुआ था, डिज़ाइन विज़ाइन सब फिक्स हुआ था, क्या किसके लिए हमें ये करना है वो सब फिक्स हुआ था। लेकिन अभी फिर से उन्होंने गवर्नमेंट अप्रूवल लेने से इनकार किया है इसरो ने। पहले वो गवर्नमेंट अप्रूवल लेने वाले थे, लेकिन अभी गवर्नमेंट अप्रूवल नहीं ले रहे वो। अभी उनका ऐसा कहना है कि हम फिर से इस मिशन को चेक करेंगे, फिर से इस मिशन को री इवेल्युएट करेंगे, क्योंकि वहाँ जाके भी हमें कुछ अच्छे काइंड ऑफ चीज़ें मिलनी चाहिए, कुछ अच्छा हमें रिजल्ट आना चाहिए। वहाँ जाकर भी हम इतने करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे, हमें वहाँ कुछ काइंड ऑफ रिजल्ट भी आना चाहिए ना। सो, अभी नेक्स्ट पॉइंट है फ्यूचर सैटेलाइट लॉन्चेस, जो हमारे इस पर्टिकुलर वीडियो का जो नेक्स्ट टॉपिक भी है। वेल फ्यूचर सैटेलाइट लॉन्चेस की अगर हम बात करें तो ISRO Indian space research organisation के जो चेयरमैन इसरो एस सोमनाथ है, उन्होंने मीडिया को कहते हुए कहा कि लगभग सत्तर सैटेलाइट्स उनको प्रक्षेपित करने हैं आने वाले पाँच सालों तक। जी हाँ, लगभग सत्तर सैटेलाइट्स उनको प्रक्षेपित करने हैं आगे आने वाले पाँच सालों तक, जिसमें से हमारे ओशन सैट वन टू भी हो सकते हैं, उसके बाद I D R S S के भी कुछ सैटेलाइट्स हैं, उसके साथ जी सैट सैटेलाइट भी है जिसका प्रक्षेपण हम स्पेसएक्स के रॉकेट से करने जा रहे हैं। उसके बाद हमारा ई ओ एस अर्थ ऑब्जर्वेशन के श्रेणी में भी कुछ सैटेलाइट्स आते हैं, उनका भी हमें प्रक्षेपण करना है। ऐसे काफ़ी सारे दोस्तों सैटेलाइट्स हैं जिनका प्रक्षेपण हमें करना है, ऐसे खुद चेयरमैन इसरो एस सोमनाथ ने कहा था। फिर नाविक भी है, चार नाविक के सैटेलाइट्स का प्रक्षेपण हमें करना है, जो कि रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। इनसैट फोर डी सैटेलाइट जो है उसका प्रक्षेपण करना है। रिसोर्स सैट, रिसोर्स सैट जो सीरीज़ है उसका प्रक्षेपण हमने हमें करना है। कार्टोसैट का भी प्रक्षेपण हमें करना है, कुछ सैटेलाइट्स I guess planned है। ओशन सैट जैसे मैंने पहले ही आपको कहा था उसका भी प्रक्षेपण हमें करना है। सो ऐसे कुछ है। आ, फिर डाटा रिले सैटेलाइट यानी I D R S S की मैंने आ, मैंने जिक्र किया I D R S S का, उसका भी प्रक्षेपण हमें करना है। वेल ये कुछ सैटेलाइट्स ऐसे ऐसे कुल मिलाकर ना सत्तर सैटेलाइट है जिनका प्रक्षेपण हमें आगे आने वाले पाँच सालों तक करना है। ये कुछ एम्बिशियस स्केड्यूल भी है हमारे इसरो का स्पेस टेक्नोलॉजी और सैटेलाइट डिप्लॉयमेंट के बारे में। सो, काफ़ी मज़ा आएगा सत्तर सैटेलाइट्स का प्रक्षेपण हमें देखने के लिए आगे आने वाले कुछ आ, सालों में। वेल आइए बात करते हैं इसरो के गोल्स के बारे में। वेल मैंने ऊपर बोला ही था तीन और चार सॉरी चार और पाँच जो चंद्रयान है उसके डिज़ाइन फेज कंप्लीट हुआ है, तो मेजर जो उनका गोल होगा वो वही होगा, डेवलपमेंट करना है चंद्रयान फोर और चंद्रयान फाइव का, और एक सक्सेसफुल लॉन्च भी करना है हमें चंद्रयान फोर और चंद्रयान फाइव का आने वाले कुछ ही सालों में। उसके साथ एन जी एल वी भी है हमारा गोल के रूप में। सो वेल NGLV वैसे इस आर्टिकल में नहीं है, लेकिन 2028 तक एन जी एल वी है, तो 2024 चालू है, चार साल बाद मतलब 2028 में एन जी एल वी का भी लॉन्च हम देख सकते हैं। वेल uh, मैं डॉट तो लेके नहीं चल रहा, मतलब थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। वेल डॉट तभी होगा, ऐसे मैं नहीं बोल रहा आपको। गोल में four and five, Chandrayaan four and five तो है ही है, शुक्रयान भी हो सकता है अगर जल्दी हो, हो उनका तो। वेल आइए बात करते हैं अब इसरो के चीफ एस सोमनाथ के रिमार्क के बारे में, जो कि इस वीडियो का सबसे लास्ट पॉइंट भी है। वेल इसरो के चीफ ने एक रैपिड प्रोग्रेस भी यहाँ मेंशनड हाईलाइट किया था। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स भी यहाँ हाईलाइट किए थे और कुछ नए missions, extensive satellite launch plans और एक सिग्निफिकेंट उन्होंने एक पीरियड भी मार्क किया था कि जैसे कि पाँच साल हम कह रहे थे कि पाँच साल में सत्तर सैटेलाइट्स का प्रक्षेपण हमें करना है। सो ये एक कुछ ऐसे रिमार्क्स भी चेयरमैन इसरो ने कहा, कहे थे कि हमें करना है, बस कैसे करना है वो अभी तक पता नहीं, लेकिन करेंगे, हम ज़रूर करेंगे। वेल, आपके क्या रिमार्क्स है इस बारे में, आपको क्या लगता है ज़रा कमेंट में बताना, ज़रा आपके थॉट्स बताना मुझे कमेंट के द्वारा। वेल, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो ज़रा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपके दोस्त को ये वीडियो भी पसंद आती है तो उसको भी ज़रा सब्सक्राइब करने के लिए बोल देना। चलो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और एक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।